Dear India hacked, आपने हमें कमेंट किया था फोटोकॉपी जीरोक्स मशीन के बिजनेस के बारे में, तो उस फोटोकॉपी मशीन के बिजनेस के बारे में मैंने वीडियो बनाई है, उम्मीद है आपको पसंद आएगी। इस सब्सक्राइबर के अलावा जितने और भी सब्सक्राइबर्स हैं, यदि आप भी अपने मनपसंद बिजनेस के बारे में वीडियो बनवाना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करें, आपको किस तरह का वीडियो पसंद है, किस तरह का आपको बिजनेस पसंद है, हम उस बिजनेस की वीडियो जरूर बनाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत सिंह Ajit Business Ideas से, और आज मैं आपको फोटोकॉपी की होलसेल मार्केट में लेकर चल रहा हूं, जहां पर आपको फोटोकॉपी का जो रेट होता है, यहां पर आपको आधे से भी कम कीमत पर आपको फोटोकॉपी मिल जाएगी। क्योंकि ये जो फोटोकॉपी की मशीनें होती हैं, आर सी होती हैं, रिफर्बिश्ड मशीनें होती हैं और सारी मशीनें इंपोर्टेड होती हैं। आप यहाँ पर फोटोकॉपी की मशीन लगा सकते हैं और अच्छी इनकम कर सकते हैं। या फिर आप कोई दुकान खोलने की सोच रहे हैं तो आप स्कूलों के पास, कॉलेजों के पास सिर्फ फोटोकॉपी की मशीन लगाकर भी हज़ारों रुपए कमा सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको फोटोकॉपी के लिए छोटे प्रिंटर मिल जाते हैं, बट अगर उसकी आप फोटोकॉपी वहाँ से करते हैं तो आपको जो फोटोकॉपी होती है वो काफ़ी कॉस्टली पड़ती है, जिससे कि आप अपना खर्चा नहीं निकाल सकते। यदि आप एक बार खर्चा करके एक बड़ी मशीन ले लेते हैं तो आप हज़ारों रुपए कमा सकते हैं। आपका जो कॉस्ट लगता है एक फोटोकॉपी पे काफ़ी नाम मात्र का ही लगता है। जो आपका खर्चा लगेगा सिर्फ ब्लैंक पेज का लगेगा, जो भी आप मार्केट से खरीद करके लाएंगे। बाकी का जो मशीन का जो खर्चा आएगा सिर्फ आठ पैसे, सिर्फ आठ पैसे की इसकी कॉस्टिंग आएगी। और फ्रेंड्स, आपको पता होगा कि जो फोटोकॉपी का कॉस्ट होता है पर कॉपी का वो दो रुपये होता है। ज़्यादातर दुकानों पर दो रुपये का कॉस्ट होता है। यदि आपके पास बड़ी मशीन है तो आप एक रुपये लगाकर भी सर्विस दे सकते हैं। यदि आप पर पेज की एक रुपये की कॉस्टिंग लगाकर फोटोकॉपी का काम स्टार्ट करते हैं तो आपकी दुकान पर लाइन लग जाएगी। आप हज़ारों रुपये कमा सकते हैं सिर्फ फोटोकॉपी की मशीन लगाकर, क्योंकि ज़्यादातर जो कस्टमर आते हैं फोटोकॉपी के लिए वो क्वान्टिटी में ही आते हैं। यदि आप एक बड़ी फोटोकॉपी की मशीन अपने एरिया में लगाते हैं तो पूरी बुक भी फोटोकॉपी करने के लिए आपके पास आती है। क्वान्टिटी बढ़ेगी तो आपकी इनकम भी बढ़ेगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
हेलो सर, क्या नाम है आपका?
राजेश।
राजेश जी, क्या बताएंगे आज?
आज हम Xerox machine work centre five three three five के बारे में बताएंगे। इस तरह से मशीन को पहले ऑन करना है, डिस्प्ले पे आएगा आपका लिखा हुआ मशीन मॉडल नंबर वगैरह सब क्लियर हो जाएगा। यह आगे आपका मशीन का फिर मेन मेनू खुल जाता है। आ ये copier, scanner, email, scan to P C वगैरह सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे इस मशीन के अंदर। जिस तरह से हमें कॉपी करना है, इसको कॉपी को टच करेंगे, कॉपी टच करने के बाद मशीन के अंदर जो भी हमें लगाना है आपका इस तरह से ओरिजिनल जो होगा कोई भी प्रिंट उसको इस पर रख देंगे, एरो से टच करा के। उसके बाद हम फ्लैप बंद कर देंगे और फर्स्ट ट्रे को टच करेंगे और ग्रीन बटन प्रेस करेंगे।
ग्रीन बटन करने के बाद मशीन से आपका प्रिंट आउट बाहर आ जाएगा। ये देखिए, ये आपका कॉपी कॉपी ये इसका प्रिंट। उसके बाद यदि आपको मल्टी इमेज चाहिए तो मल्टी इमेज में आप आएंगे, डिस्प्ले के ऊपर निन्यानवे तक की कमांड दे सकते हैं, ट्रिपल नाइन कमांड दे सकते हैं आप। इसमें एक बार क्लिक करने से आप हज़ार कॉपी एक बार में निकाल सकते हैं। स्कैनर वन टाइम स्कैन चलता है सिर्फ, और ये कलर स्कैन करता है। जो भी इमेज आप स्कैन करेंगे आपके सिस्टम पे जो जाएगा वो स्कैन होके कलर में जाता है। और हम इससे प्रिंट आउट जो है पेन ड्राइव से प्रिंट भी निकाल सकते हैं और छोटा रिडक्शन अरेंजमेंट भी कर सकते हैं। पच्चीस से चार सौ परसेंट तक प्रिंट को छोटा भी कर सकते हैं और बड़ा भी कर सकते हैं। जिस तरह से हम इस ए थ्री तक का प्रिंट आउट आसानी से ले सकते हैं। अब जिस तरह से मैंने दो ए ए थ्री साइज का पेपर प्रिंट आउट लगा दिया है इसके ऊपर शीशे पे, मैं इसे छोटा करके लेना चाहूँ तो बस ऑटो पे डाल क्लिक करना है और print scan green button press कर देना है। ये ऑटोमेटिकली मशीन इसको छोटा रिड्यूस करके आपको दे देगी। ये देखिए, दोनों एक ही बार में दे दिया, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। और यदि आप आपके पास मल्टीपल पेजेस हैं, ये अब सपोज कीजिए आपके पास सौ कॉपीज़ हैं इस तरह से, तो आप इसको ऊपर ए डी एफ से डाल सकते हैं। इस तरह से डाल दीजिए, ऑटोमेटिकली वो अपने पेपर स्कैन करता रहेगा, मशीन्स प्रिंट आउट्स आपकी कॉपीज यहाँ आती रहेंगी। ये देखिए, ये आपका एक साइड बन के आ गया। आप स्टेपलर कीजिए और किसी को भी दे दीजिए, आसानी से आप बना सकते हैं हज़ार कॉपी सेट तक। आपकी हर ट्रे के अंदर इस तरह से मशीन में ए फोर लगा होता है, बहुत सी बार नॉर्मली प्रिंट्स चलाते हैं। आप इसको स्लाइड करेंगे नॉर्मली ए थ्री तक, इतना बड़ा आप प्रिंट आउट इसमें कॉपी कर सकते हैं नीचे से ईजिली। मैं सिलेक्टेड है, यदि आपको चाहिए इस तरह से स्लाइड कीजिए पीछे और इसको स्लाइड कीजिए, जौन सा पेपर डालेंगे उसी हिसाब से ये ट्रे सेलेक्ट हो जाती है। दो नीचे ट्रे होती हैं जिसके अंदर आप ए फोर के पेपर पंद्रह पंद्रह सौ शीट्स एक बार में डाल सकते हैं। ये आपका डुप्लेक्स होता है, यहाँ से back to back copy copy करके यहीं से निकल जाती है मशीन से बाहर। डुप्लेक्स यहाँ से होता है, ये इसका डुप्लेक्स यूनिट होता है।
और इजी मेंटेन मशीन है। यदि आपको इंक वगैरह रिफिल करना है, कार्टेज रिफिल करना है, एक कार्टेज को बाहर निकालिए और दूसरा रिफिल आता है, सीधा का सीधा इसको प्रेस कीजिए नॉर्मली, बस।
सर कितने चेक करने के बाद इसमें पेपर कितने पेपर करने के बाद चेंज करनी पड़ती है?
ये एक बार रिफिल होने के बाद बीस से बाईस हज़ार प्रिंट आउट्स निकाल देता है आपका।
अच्छा,
Average on six percent coverage area होना चाहिए।
इसके अंदर कोई ऑप्शन भी है इनके बारे में बताता है?
हाँ, इंडिकेट करेगा डिस्प्ले के ऊपर। ये मशीन स्टेटस का बटन है इसके अंदर दिया हुआ, और सप्लाई दिखाता है। सप्लाई में जाएंगे तो उसमें दिखाएगा टोनर कार्टेज परसेंटेज कितनी बची है और कितनी ख़त्म हो चुकी है। ड्रम कार्टेज होता है, फ्यूज़र कार्टेज होता है, उनकी लाइफ शो करता है, डिस्प्ले पे शो करता है। जो ख़त्म होने वाला होता है सात दिन पहले इंडिकेट करता है कि ये ख़त्म होने वाला है, आप अरेंज करके रखिए। मशीन के अंदर रीडिंग शो करता है आपका कि कितना आपने मशीन चला चुके हैं और कितनी लाइफ और बाकी है मशीन में। आप स्कैन भी कर सकते हैं। ये हुआ कॉपी का ऑप्शन। और इसी तरह से हम यदि कोई पेन ड्राइव में हमारे पास प्रिंट आउट है, हम पेन ड्राइव यहाँ से अटैच करेंगे मशीन के अंदर और ऑप्शन आएगा, आप उसको सिलेक्ट करेंगे और प्रिंट आउट भी बाहर निकाल सकते हैं। ये फीचर्स हुआ। और बाकी यदि आपके पास कोई कलर स्कैन डॉक्यूमेंट है, आप स्कैन करके उसे अपने सिस्टम पे लेना चाहते हैं, वो भी ले सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना, बस स्कैन ड्राइवर यहाँ लगाना है आपको सिस्टम पे, और ऑप्शन यह है स्कैन टू पी सी के नाम से टच करेंगे आप, आपके सिस्टम से अटैचमेंट होगी सिस्टम मशीन। आप टच कीजिए, स्कैन कीजिए, आपके सिस्टम पे चला जाएगा। सिस्टम पे जाके आपको कलर स्कैन नज़र ही आएगा। ईमेल भी कर सकते हैं आप, स्टोर करके भी बुक्स रख सकते हैं। यदि आपको फ्यूचर में कोई बुक चाहिए, स्टोर कर लीजिए पहले बुक, कभी इन फ्यूचर चाहिए तो आप उसको भी प्रिंट आउट कर सकते हैं। ये ऑप्शन है मशीन्स के अंदर, और बहुत अच्छी मशीन है ये, और जीरो मेंटेनेंस मशीन है।
सर इसके होलसेल रेट क्या होंगे?
होलसेल के रेट आपके अराउंड आपका फिफ्टी थाउजेंड के आसपास रहता है, मगर ऊपर नीचे रेट होता रहता है। कभी फोर्टी का भी मिल जाता है, फिफ्टी फाइव का भी मिल जाता है कभी कभार आपको ये मशीन ऊपर नीचे चलता रहता है।
इस टाइम क्या इस टाइम क्या प्राइस है इसकी?
अभी आपको मिलेगा ये अराउंड फोर्टी एट थाउजेंड के आसपास।
इसकी वारंटी वगैरह कुछ,
वारंटी यदि आप दिल्ली के अंदर मशीन लगाते हैं तो हमारी तरफ से तीन सर्विस वारंटी प्रोवाइड कराते हैं हम। यदि कोई प्रॉब्लम होती है, हमारा इंजीनियर जाके कस्टमर साइट पे उस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करता है, उसके कोई चार्जेस नहीं है थ्री टाइम तक। यदि आप उसके बाद बुलाते हैं तो पेड सर्विस रहता है, उसके charges around five hundred rupees के आसपास हम चार्ज करते हैं।
इसकी रिपेयरिंग वगैरह फिर?
रिपेयर वगैरह हम सब कुछ हो जाता है, रिपेयर हम खुद कर लेते हैं। यदि कोई कंपनी से पास चाहिए तो वो भी अरेंज हम करा देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है मशीन में। सर ये ये मशीन का कार्टेज इस टाइप से आता है, मिलता है हमें मार्केट से भी और हम भी प्रोवाइड कराते हैं। आपको कुछ नहीं करना इस मशीन में। यदि इंक खत्म हो जाता है तो इस तरह से कार्टेज आपका आएगा। इस कार्टेज को आप यहाँ से निकाल के बाहर रख देंगे कहीं भी।
उसके बाद ये कार्टेज आएगा इस तरह से आपका नया ब्रांड न्यू। इस कार्टेज को डब्बे में से निकालना है आपको और निकालना है, नया कार्टेज आएगा आपका, बस स्लाइड कर देना है और बंद कर देना है। ये आपका मशीन में मशीन के अंदर कार्टेज फिल हो गया। आप इस दोबारा से मशीन बीस से बाईस हज़ार कॉपी निकालने के लिए मशीन फिर से आपकी रेडी हो गई है। इसी तरह से मशीन का ड्रम कार्टेज है, सेम एज प्रोसेस होती है, वो यूनिट इसे कहलाते हैं। एक इस तरह से एक कार्टेज आता है कंपनी से, सीधा आप लेके आए और सीधा मशीन के अंदर डाल के मशीन के अंदर सीधा डालना होता है। ये नहीं है कि आपको कोई चीज़ खोलनी है, इसके लिए कोई टूल्स की ज़रूरत है, ऐसा कुछ नहीं है। आप सीधा डालिए और चलाइए इनको। इस तरह से आपकी मशीन फिर से रेडी हो जाती है। आपको किसी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है टूल्स की, आप सीधा मशीन चलाएं और सीधा मशीन चलता है। ये ट्रे हमने पीछे किया था, इसका इंडिकेट ए थ्री कर रहा है, जब हम इसे वापस कर देंगे तो ए फोर पे आ जाएगा। बस इसी इंडिकेट से ही पेपर चेंज हो जाता है सेटिंग। इसी तरह से हमारा कलर मशीन आता है सेवन फाइव फोर फाइव, वो कलर मशीन होता है, सेम डिटो मशीन होता है देखने में कलर वाइज। उसमें आप कलर प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं, विजिटिंग कार्ड वगैरह का भी काम कर सकते हैं आप उसके अंदर। और कलर प्रिंट आउट तीन सौ जिस्म की तक की शीट चला सकते हैं मशीन के अंदर, वो भी हमारे पास मशीन्स प्रोवाइड होती हैं हमेशा। ये गेट्स वगैरह हर मशीन के मॉडल्स के हिसाब से, ज़ेरॉक्स के सारे पार्ट्स हैं हमारे। ये गेट्स हैं इसके मशीन्स के, लिफ्टिंग गेट्स वगैरह सारे आपको यहाँ पर मिल जाते हैं।
यदि आप ये मशीन लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सप्लायर का कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, एड्रेस दिया हुआ है। आप यहां से विजिट करके मशीन को चेक करके यहां से आप परचेज कर सकते हैं, या फिर बिल्कुल आपके स्क्रीन के सामने इनका विजिटिंग कार्ड दिया हुआ है, यहां से आप इनका एड्रेस नोट कर सकते हैं, मोबाइल नंबर नोट कर सकते हैं और आप यहां से मशीन को परचेज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप हमें सजेस्ट जरूर करें कि आपको किस तरह के बिजनेस की रिक्वायरमेंट है। आपके सजेशन की वीडियो हम जरूर बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं किसी नए बिजनेस की तलाश में जो भी आपने हमें कमेंट किए हुए हैं। Okay friends, thanks for watching, have a nice day.